आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, question देखो हम लोग के पास यहाँ पे गिवन है कि find the equation of the radical axis, ठीक है, और uh, हम लोग को सर्कल दे रखे हैं x square plus y square minus three x minus four y plus five is equals to zero, और दूसरा सर्कल है three x square plus three y square minus seven x plus eight y plus eleven is equals to zero, ठीक है। हम लोग को यहाँ पे दो, दो सर्कल दे रखे हैं, उन दोनों सर्कल का radical axis हम लोग को निकालना है, ठीक है। तो देखो अगर मैं पहले एस वन को मैं एज्यूम करता हूँ, पहला वाला गिवन सर्कल जो कि दिया हुआ है हम लोग को x square plus y square minus three x minus four y plus five is equals to zero, ठीक है। अब एस टू को मैं एज्यूम करूंगा, दूसरा वाला given circle three x square plus three y square minus seven x plus eight y plus eleven is equals to zero, ठीक है। अब radical axis के लिए हम लोग के पास क्या होता है formula, S one minus S two is equals to zero, यही होता है। बट हाँ, एक चीज़ इसमें हम लोग को ध्यान रखने वाली होती है कि कोफिशिएंट जो है यहाँ पे एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट जो है एस वन में, यहाँ पे भी वही होना चाहिए, ठीक है। और प्रेफरेबली वन हो तो ज़्यादा अच्छा है, कैलकुलेशन में ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। अब इसको भी वन बना लेते हैं एस टू वाले को, तो हम लोग के पास एस टू वाला हम लोग का जो, इसको मैं पूरे इसको थ्री से डिवाइड कर रहा हूँ, तो देखो क्या आएगा, x square plus y square minus seven x seven by three x plus eight by three y plus eleven by three is equals to zero, ठीक है। इसको आप एस टू डैश बोलो या फिर एस टू ही बोलो, दोनों सेम ही सर्कल है, ठीक है। एस टू डैश एक्चुअली नहीं बोलना चाहिए क्योंकि ये डिफरेंट सर्कल है नहीं, ठीक है। सर्कल ये रिप्रेजेंट करेगा सेम ही चीज़। तो देखो यहाँ से ये एस वन और ये एस टू है, तो अब यहाँ पे हम लोग S one minus S two निकाल सकते हैं, ठीक है। अब एक चीज़ है radical axis की कि हम लोग को पोजीशनिंग चेक करने की ज़रूरत नहीं है कि ये से, ये सर्कल एक दूसरे के ऐसे, मतलब ये तो एलिप्स हो गया ऐसे, ये मतलब ये सर्कल एक दूसरे को, एक दूसरे को टच कर रहे हैं, कट कर रहे हैं, या फिर कैसे, जैसे यहाँ पे कट कर रहे हैं, यहाँ पे कुछ नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे मान लीजिए वो एक दूसरे को इंटरनली टच कर रहे हैं, ये सब केसेस में हम लोग के पास S one minus S two ही हमारा radical axis का फॉर्मूला होता है, ठीक है। हाँ, एक चीज़ है कि यहाँ पे radical axis, जैसे मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, यहाँ पे radical axis हम लोग की यहाँ पे आएगी। पोजीशनिंग जो एक्स, radical axis एक स्ट्रेट लाइन है ना, तो वो स्ट्रेट लाइन का पोजीशनिंग डिफरेंट हो सकता है, यहाँ पे इन दोनों के बीच में आएगी, ठीक है। यहाँ पे इन दोनों का कॉमन कॉर्ड हो जाएगा radical axis, ऐसे केस में जब वो इंटरसेक्ट कर रही है, यहाँ पे ये कॉमन कॉर्ड होगा, ठीक है, और यहाँ पे एक कॉमन टेंजेंट हो जाएगा, ठीक है। बट होगा मतलब पोजिशनिंग भले इसकी डिफरेंट हो जाए, बट इक्वेशन हमारी S one minus S two equal to zero से ही आएगी। और ये वाला चीज़ हम लोग को कोएफिशिएंट भी सेम बनाने की जरूरत इसलिए है क्योंकि S one minus S two जब करेंगे तो ये second degree terms cancel out होने चाहिए, तभी हम हम लोग की स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट, हम लोग के पास स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन आएगी। अगर आप डायरेक्टली ऐसे सब्ट्रैक्ट करते तो हम लोग के पास two x square two y square आता, तो फिर वो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन नहीं होती ना। अब देखो S one minus S two कर रहा हूँ, क्या आएगा, x square minus x square zero, y square minus y square zero. X वाले टर्म्स से यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है, minus three x minus of minus plus seven by three x, ये आ गया हम लोग के पास पहला टर्म, ठीक है। फिर हम लोग के पास है माइनस फोर प्लस लिख के मैं ऐसे लिखता हूँ, ठीक है, plus minus four y minus eight by three y, ये आ गया दूसरा टर्म। फिर तीसरा टर्म है plus five minus eleven by three, ये आ गया is equals to zero, S one minus S two is equals to zero. अब इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखो माई एक्स कॉमन लेंगे तो क्या आएगा, ये seven by three minus three, तो ये कितना हो जाएगा seven minus nine by three which is minus two by three. तो यहाँ पे आ जाएगा S one minus S two is equals to minus two by three x, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, जब आप वाई कॉमन लोगे, माइनस वाई कॉमन लोगे, माइनस वाई कॉमन लोगे तो क्या आ जाएगा four plus eight by three which is twelve plus eight is twenty by three, तो यहाँ पे आ जाएगा minus twenty by three y, इसको minus twenty by three y लिखते हैं यहाँ पे, minus twenty by three y, और यहाँ पे क्या आ जाएगा फिफ्टीन माइनस इलेवन, ये हो जाएगा four by three is equals to zero. अब मैं यहाँ पे हर जगह से three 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 cancel out कर सकता हूँ, है ना, कॉमन लेके उस साइड अगर भेज दूँ तो भी नहीं उसकी वैल्यू आएगी कुछ। अब और पूरे को माइनस से मल्टीप्लाई करूँ तो देखो क्या आएगा, two x plus twenty y minus four है ना, यहाँ पे ट्वेंटी है, sorry twenty y minus four है, इसको मैं इधर लिख के फोर लिख दे रहा हूँ, ये यही हमारी radical axis है। इसको और सिंप्लीफाई करना चाहो तो x plus ten y is equals to two, ये हमारी radical axis है ये दो गिवन सर्कल के लिए, ठीक है। X plus ten y is equals to two, ये ये वाला सर्कल एस वन एंड ये वाला सर्कल या फिर ये वाला कोई भी ले लो, इन दो सर्कल के लिए ये हमारी radical axis आ गई। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।